नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल ऑल टेक्निकल सॉल्यूशन में। तो दोस्तों, आपके पास अगर डिश टीवी का कनेक्शन है और दोस्तों उसमें अगर क्या होता है कि हमारे चैनल कभी-कभी बढ़ जाते हैं, कंपनी का फ़ोन आता है, ये चैनल हम एक महीना फ्री देते हैं, उसके बाद इसके आपको चार्जेस लगेंगे, तो वो चैनल बंद करना हमारे हाथों से रह के जाता है। और इस तरह से चैनल बढ़ते बढ़ते हमारा जो पैक होता है वो बहुत ही बड़ा हो जाता है और 400-500 रुपये पर मंथ तक भी चला जाता है। तो दोस्तों, लेकिन हमने जब ये पैक स्टार्ट किया था तब वो 200, 250 या 300 रुपये का पैक था। लेकिन दोस्तों, हर मंथ आप अगर सौ डेढ़ सौ रुपये अगर ज़्यादा खर्च करते हो तो आपका कितना पैसा यहाँ पे वेस्ट हो रहा है, इस, इसके बारे में आप यहाँ पे ज़रा सोच सकते हो। तो दोस्तों, इस पैक को आप किस तरह से फिर से मैनेज करके इसमें से जो सारे वेस्ट चैनल है जो हमें नहीं चाहिए वो हम किस तरह से इन्हें कम कर सकते हैं, ये हम आज की वीडियो में यहाँ पे देखने वाले हैं। तो दोस्तों, इसे सीखने के लिए इस वीडियो को पूरा देखिए, इसे बिल्कुल भी स्किप ना कीजिए। तो चलिए दोस्तों, इस, तो इसके लिए दोस्तों हम प्ले स्टोर पर जाते हैं। तो हम यहाँ पे प्ले स्टोर को ओपन करके लेते हैं और यहाँ पे हमें सर्च करना होगा माई डिश टीवी। तो मैंने यहाँ पे माई डिश टीवी सर्च किया तो यहाँ पे माई dish TV app आ गए हैं। तो हमें इस ऐप को अपने मोबाइल में यहाँ पे डाउनलोड करके लेना है। तो मैं इसे यहाँ पे इंस्टॉल करके लेता हूँ अपने मोबाइल में। तो दोस्तों, इस ऐप से आप अपने पैक को यहाँ पे मैनेज कर सकते हैं और ये कैसे करना है ये मैं डिटेल में इस वीडियो में आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, ये डाउनलोड हो गया, मैं इसे अभी ओपन करके लेता हूँ। तो दोस्तों, मैं भी इसे पहली बार ओपन कर रहा हूँ। तो आप यहाँ पे देख लीजिए कि आप जब भी पहली बार इस ऐप को इंस्टॉल करते हैं तो आपको यहाँ पे क्या-क्या प्रोसेस करना पड़ता है। तो यहाँ पे जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना है। तो मैं यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करके लेता हूँ। उसके बाद ये हमारे फ़ोन कॉल्स का जो परमिशन है उसे यहाँ पे मांग रहा है, तो हम इसे यहाँ पे अलाउ कर देते हैं। फिर से ये कैलेंडर के लिए हमें यहाँ पे अलाउ करना होगा। उसके बाद हमें यहाँ पे अलाउ करते जाना है और उसके बाद फिर से हमें कंटिन्यू पे क्लिक करना है। तो उसके बाद दोस्तों आपको इस तरह का एक पेज यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे दोस्तों आपको सबसे ऊपर आपका रजिस्टर मोबाइल नंबर या आपका जो वीसी नंबर है वो यहाँ पे डालना होगा। तो अगर आपका रजिस्टर मोबाइल नंबर है तो आप वो डाल लीजिए, या और अगर आपके पास कोई भी रजिस्टर मोबाइल नंबर नहीं है तो आप अपना वीसी कार्ड निकाल लीजिए और वहाँ पे जो नंबर होता है वो यहाँ पे डाल लीजिए। तो मैं अपना वीसी नंबर यहाँ पे डाल के लेता हूँ। तो उसके बाद दोस्तों हमारा रजिस्टर मोबाइल नंबर या हमारा वीसी नंबर डालने के बाद दूसरा ऑप्शन होता है पासवर्ड का। तो दोस्तों हमारा यहाँ पे पासवर्ड अभी हमने सेट भी नहीं किया, इसके लिए हमें यहाँ पे कोई भी घबराने की ज़रूरत नहीं दोस्तों। आपको यहाँ पे पासवर्ड के ऑप्शन को कुछ भी नहीं करना है, आपको नीचे जाना है जहाँ पे रिक्वेस्ट ओटीपी का ऑप्शन है, तो आपको यहाँ पे रिक्वेस्ट ओटीपी पे क्लिक करके लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डाल के लेना है। तो मैं अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे डाल के लेता हूँ। उसके बाद मेरे मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आ जाएगा, तो मैं अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे डाल के लेता हूँ। उसके बाद मैं इसे यहाँ पे सबमिट कर देता हूँ। तो उसके बाद दोस्तों एक विंडो मुझे यहाँ पे मिल गई है, वहाँ पे मुझे एक ओटीपी डालना है जो कि मुझे अभी यहाँ पे आने वाला है। अगर ये ओटीपी नहीं आता है तो आप रिसेंड ओटीपी पे क्लिक करके इसे फिर से भी यहाँ पे मंगा सकते हो, लेकिन आपको यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। यहाँ पे आपका ओटीपी यहाँ पे डेफिनेटली आ जाएगा। तो दोस्तों ये ओटीपी यहाँ पे हमें मिल गया है, तो मैं इसे यहाँ पे सबमिट करके लेता हूँ।
तो दोस्तों ये हमारा ओटीपी यहाँ पे सबमिट हो गया है। उसके बाद यहाँ पे जो मेरा नाम है, यहाँ पे मेरा नाम दिखाई दे रहा है। उसके बाद मेरा जो अवेलेबल बैलेंस है वो भी यहाँ पे दिखाई दे रहा है। मेरा अकाउंट अभी एक्टिव है। तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पे मुझे गॉट it पे क्लिक करते जाना है और इसे यहाँ पे स्किप करते जाना है। तो उसके बाद हमें यहाँ पे सबसे पहले क्या करना है दोस्तों, नीचे का जो कॉलम है वहाँ पे हमें एडिट पैक का एक ऑप्शन मिल रहा है, तो हमें यहाँ पे एडिट पैक पे क्लिक करके लेना है। तो यहाँ पे आने के बाद दोस्तों हमें यहाँ पे ऑल पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे हमारे 244 टोटल चैनल्स है, तो इसमें से हमें जो चाहिए वो रखने हैं और जो हम नहीं देखते हैं, जो हमें मतलब जो कंपनी वाले ने यहाँ पे एक्टिवेट कर दिए थे वो उन सारे चैनल्स को आप यहाँ पे डिलीट कर सकते हैं। तो उसके बाद दोस्तों आपका पैक यहाँ पे कम हो जाएगा। तो ये कैसे करना है मैं आपको यहाँ पे डिटेल में बताता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे जो स्टार स्पोर्ट सिलेक्ट है वो नाइनटीन रुपीज़ का चैनल है। तो यहाँ पे दोस्तों हमने स्टार स्पोर्ट्स सिलेक्ट यहाँ से कम कर दिया है। तो उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे क्या करना होगा, बिल्ड योर पैक ये जो ऑप्शन है वहाँ पे आपको चैनल्स का ऑप्शन मिल रहा है, तो आपको यहाँ पे चैनल्स पे क्लिक करके लेना है। तो आप इन चैनल्स को यहाँ पे जो चाहिए उन्हें रख सकते हो और जो नहीं चाहिए इन्हें आप यहाँ से डिलीट कर सकते हो। तो आप इसकी प्राइस भी यहाँ पे देख सकते हैं और जितने चैनल आप डिलीट करेंगे उनकी वे प्राइस आपके टोटल पैक में से कम हो जाएगी। तो दोस्तों यहाँ से हम कोई भी चैनल ऐड भी कर सकते हैं और डिलीट भी कर सकते हैं। जैसे ही हम चैनल को ऐड करते हैं ये ग्रीन हो जाएगा और डिलीट करते ही ये ब्लैक हो जाएगा। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को आप लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद। वंदे मातरम।